एक MP पूलिस में नौकरी का सपना देख रहा है युवाओं के लिए अच्छी खबर है MP पूलिस में बंपर भर्तियां होने वाली है माध्य प्रदेश रिसरकार पूलिस विभाग में 18,000 रिक्त पदों के लिए जल्दी भर्ती निकालने वाली है और मक्यमंत्री शिर्वरा सिंग जोहा ने पूलिस विभाग में रित्य पदों पश्टिगर भर्ती के निर्देश भी देदिये है पूलिस महारिदीशक विवेग जोहरी ने बताया है कि प्रदेश में पूलिस जबवानों के 18,000 रिक्त हैं जिनकी भड़ती की प्रक्रिया जल्दी ही शुरू की जाएगी एक अच्छी और रहात भरी खबर युवाओं के लिए जो सपना देख रहे हैं पुलिस में भरती का तो MP पुलिस में नौकरी का सपना देख रहे हैं युवाओं के लिए एक रहात भरी खबर है MP पूलिस में बंपर भड़तियां उने वाली है आकाश जी मीडिया रिपोर्टर तमाम जानकारी के साथ लाइब जूड़ गया है आकाश एक अच्छी ख़बा निकल कर सामने आ रही है MP पूलिस में बंपर भड़तियां बताई जा रही है और रोजगार को लेकर जो समस्या देखने को मल रही थी अब वो भी पूरी होगी बिल्कुल देखिए अब राथू के बढ़ते कराफ को देखते हुए ये फैसला लिया जा रहा है कि पृदेश में जो पुलिस के रिक्त पद है जैसा कि डीजीपी विवेक जोहरी ने बताया है कि करीब 18,000 पुलिस के अब रिक्त पद हैं और इन पर जल्दी ही भरती की जाएगी सियम शिवराज ने डीजीपी को रिदेश दिये हैं कि जल्दी इन पदों पर भरती की प्रक्पिया की जाए और ऐसे में जो पुलिस विभाग के लिए तैयारी करने वाले चात्रे हैं जो विद्यारती हैं उन्हें फायदा मिलने वाला है चुकि लॉक्डाउन के बाद से और उसके पहले भी लगातार साइबर ठगी के मामले और घरों में चोरी के मामले बढ़े हैं ऐसे में सरकार ने स्वयम संग्यान लिया है कि अब बुलिस के पदों को बढ़ाया जाए और जो रोजगार की समस्या है इससे वो भी दोर होंगे करीब 18,000 लोग इससे लाभानवीत होंगे और जल्द ही भरती प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं